नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो आज के इस video में हम न्यूरॉन के बारे में पढ़ेंगे। पिछले video में हमने नर्वस सिस्टम यानी कि तंत्रिका तंत्र के बारे में पढ़ा था, लेकिन तंत्रिका तंत्र की जो कोशिका है यानी तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन के बारे में नहीं पढ़ा था। तो उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। छोटा सा टॉपिक है पर बहुत इम्पोर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। तो पहले हम पूरे टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। तो हम न्यूरॉन के बारे में पढ़ रहे हैं। तो जो न्यूरॉन है ये तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। तो तंत्रिका तंत्र के बारे में पिछले video में हमने पढ़ा था। अगर आपने ये video नहीं देखी तो Biology की playlist में आपको ये video मिल जाएगी। तो पहले हम थोड़ा तंत्रिका तंत्र के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम न्यूरॉन के बारे में पढ़ेंगे। तो तंत्रिका तंत्र क्या है यानी कि नर्वस सिस्टम क्या है? तो तंत्रिका कोशिकाओं से निर्मित अंगों का समूह, यहीं से आप समझिए तंत्रिका कोशिकाएं क्या हैं। तो न्यूरॉन, तो न्यूरॉन से निर्मित अंगों का समूह क्या कहलाता है? तंत्रिका तंत्र कहलाता है। मैंने पहले भी आपको कोशिका वाले video में बताया था कि हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई क्या है? कोशिका है। कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं, यानी कि कोशिकाएं मिलकर ऊतक टिश्यू बनाती हैं। ऊतक के समूह को अंग कहा जाता है, ऑर्गन कहा जाता है। बहुत सारे अंग मिलकर अंग तंत्र बनाते हैं और अंग तंत्रों से मिलकर एक जीव का शरीर बनता है। तो जैसे यहाँ पर हम न्यूरॉन के बारे में पढ़ रहे हैं, तो न्यूरॉन क्या है? कोशिका है। कोशिकाओं से मिलकर बहुत सारे न्यूरॉन से मिलकर टिश्यू बनेगा और टिश्यू से मिलकर अंग बनेगा। तो यहाँ पर न्यूरॉन से मिलकर कौन-कौन से अंग बनेंगे? जैसे हमारा दिमाग है तो दिमाग की कोशिका भी क्या है? न्यूरॉन है। तो यहाँ पर जो अंग है वो दिमाग बन गया मान लीजिए, और उसके बाद अंगों के समूह को अंग तंत्र कहा जाएगा। जैसे तंत्रिका तंत्र है तो तंत्रिका तंत्र में ब्रेन भी आता है, स्पाइनल कॉर्ड भी आती है और नर्व्स यानी तंत्रिकाएं भी आती हैं। और अंग तंत्रों से मिलकर यानी कि जैसे तंत्रिका तंत्र, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, इस प्रकार अंग तंत्र से मिलकर एक जीव का शरीर बनता है। तो तंत्रिका कोशिकाओं से निर्मित यानी कि न्यूरॉन से निर्मित अंगों का समूह जो शरीर में नियंत्रण, संचालन एवं समन्वय का कार्य करता है उसे तंत्रिका तंत्र कहा जाता है। तो तंत्रिका तंत्र क्या करता है? हमारे शरीर में नियंत्रण यानी कि कंट्रोल, संचालन यानी कि शरीर को चलाना और समन्वय यानी कि शरीर में तालमेल बनाए रखने का जो कार्य है ये किसका कार्य है? तो तंत्रिका तंत्र का ये कार्य है।
तो मनुष्य शरीर में तंत्रिकाएं शरीर के लगभग हर भाग को मस्तिष्क यानी कि ब्रेन व मेरुरज्जु से जोड़कर उनमें आपसी संपर्क रखती हैं, यानी कि तालमेल बनाकर रखती हैं। तो जो नर्वस सिस्टम है इसमें कौन-कौन से अंग शामिल हैं? तो हमारा जो ब्रेन यानी कि मस्तिष्क सबसे इम्पोर्टेंट तो यही है। ब्रेन के बाद स्पिनल कॉर्ड जो हमारी मेरुरज्जु है, उसके बाद नर्व्स जो तंत्रिकाएं हैं जो हमारे पूरे शरीर में फैली हुई हैं। तो इस प्रकार नर्वस सिस्टम में ये तीन चीज़ें शामिल हैं जिनके बारे में पिछली video में हमने डिटेल में पढ़ा था, परंतु जो तंत्रिका कोशिका है, न्यूरॉन है, उसके बारे में नहीं पढ़ा था, तो उसके बारे में आज हम पढ़ते हैं। तो एक न्यूरॉन जिसे तंत्रिका कोशिका के रूप में जाना जाता है, तंत्रिका तंत्र की मूलभूत इकाई है। तो जो हमारा नर्वस सिस्टम है इसकी मूलभूत इकाई है न्यूरॉन। और पूरे शरीर में जो न्यूरॉन है इसका काम क्या है? पूरे शरीर में सूचना प्रसारित करना इसका काम है। तो जो न्यूरॉन है ये पूरे शरीर में फैला हुआ है। जैसे मान लो हमारे पैर में सुई चुभ जाती है तो न्यूरॉन से ये जो मैसेज है ये हमारे दिमाग तक पहुंचता है। तो उसके बाद जो हमारा दिमाग है ये हमारे पैर को इंस्ट्रक्शन देता है कि जल्दी वहाँ से हटो, यानी कि अपने पैर को हटा लो। तो ये जो दिमाग ने इंस्ट्रक्शन दी हमारे पैर को, ये न्यूरॉन की सहायता से ही दी, और ये सारा प्रोसेस नैनो सेकंड में हो जाता है, यानी कि बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो न्यूरॉन का काम क्या है? तो न्यूरॉन का काम पूरे शरीर में सूचना प्रसारित करने का है। तो पूरे शरीर में सूचना प्रसारित करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो तंत्रिका तंत्र की कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई कौन सी है? तो न्यूरॉन है, और इसे तंत्रिका कोशिका कहते हैं। तो हमारे शरीर में लगभग 100 अरब से भी ज़्यादा न्यूरॉन होते हैं। तो 100 अरब से भी ज़्यादा हमारे शरीर में न्यूरॉन पाए जाते हैं, और न्यूरॉन शरीर में पाए जाने वाली सबसे लंबी कोशिका होती है। तो जैसा कि जो हमारा पूरा शरीर है ये कोशिकाओं के समूह से ही बना है, तो बाकी के अंगों में आप देखेंगे कि कोशिका की जो संरचना होती है अलग होती है। हमने उसके बारे में पढ़ भी लिया है, परंतु जो हमारा तंत्रिका तंत्र है इसकी जो कोशिका है ना, इसकी जो संरचना है वो अलग है, और हमारे शरीर में ये सबसे लंबी कोशिका होती है। जो न्यूरॉन है ना, ये हमारे शरीर में सबसे लंबी कोशिका होती है और इसमें सबसे कम पुनर्निर्माण की क्षमता पाई जाती है, अर्थात इसमें कोशिका विभाजन नहीं होता।
सेल डिवीज़न नहीं होता। इसीलिए जो हमारा मस्तिष्क है इसमें अगर कोई भी चोट लग जाए वो जल्दी ठीक नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर सेल डिवीज़न नहीं होता, कोशिका विभाजन नहीं होता। इसीलिए जब आप बाइक चला रहे होते हैं तो आपको हेलमेट पहनने के लिए कहा जाता है, ताकि जो आपका दिमाग है ये सुरक्षित रहे, क्योंकि एक बार अगर दिमाग में कोई नुक्स हो गया या चोट लग गई तो वो जल्दी ठीक नहीं होती, क्योंकि जो मस्तिष्क है ये बना किसका है, न्यूरॉन का। तो न्यूरॉन में कोशिका विभाजन नहीं होता, सेल डिवीज़न नहीं होता, ये भी याद रखिएगा। तो न्यूरॉन के बारे में एक हम उदाहरण से भी समझ लेते हैं। तो जैसे ये एक लड़का है और ये घूम रहा है, तो अचानक क्या होता है कि झाड़ी में इसके पैरों में कुछ चुभ जाता है। अब इसको लगता है कि इसको सांप ने काट लिया। तो जब इसके पैरों में कुछ चुभा तो ये मैसेज न्यूरॉन के द्वारा इसके ब्रेन तक पहुंचा। अब ब्रेन एनालाइज कर रहा है कि लगता है सांप ने काट लिया, तो अब क्या होगा, इसके दिल की धड़कन बढ़ जाएगी। अब इसका दिमाग इंस्ट्रक्शन देगा कि यार एक बार पहले देख तो लो कि सांप है भी या नहीं। तो ब्रेन ने इंस्ट्रक्शन दी आँखों को, और ये इंस्ट्रक्शन भी न्यूरॉन के द्वारा ही आँखों तक पहुंची। और जैसे ही इसने देखा कि क्या है, तो इसने देखा कि अरे ये तो सेफ्टी पिन है। अब इसकी आंखों से ये जो इन्फॉर्मेशन है ये न्यूरॉन के द्वारा मस्तिष्क तक पहुंची, तो ये लड़का खुश हो गया कि मुझे सांप ने नहीं काटा, ये तो सेफ्टी पिन है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो न्यूरॉन है ये हमारे शरीर में, यानी कि पहले हमारे शरीर से जो इन्फॉर्मेशन है वो न्यूरॉन के द्वारा ही मस्तिष्क तक पहुंचती है, और उसके बाद वो इन्फॉर्मेशन मस्तिष्क के द्वारा ही शरीर के बाकी अंगों तक पहुंचती है। तो न्यूरॉन का काम क्या है? तो न्यूरॉन का काम है सूचना को प्रसारित करना। तो इससे आपको पता चलाना कि जो न्यूरॉन है उसकी हमारे शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। तो इसके बाद आगे अब हम न्यूरॉन की संरचना देख लेते हैं। तो वैसे हमने कोशिका की संरचना के बारे में पढ़ा हुआ है, परंतु जो न्यूरॉन की संरचना है ये कोशिका की संरचना से थोड़ा अलग है। तो यह है न्यूरॉन की संरचना, जिसमें आप देखेंगे कि जो ऊपर वाला भाग है इसे सेल बॉडी कहा जाता है, कोशिका काय कहा जाता है, और कोशिका काय के अंदर ही न्यूक्लियस होता है, यानी कि केंद्रक होता है, और इसी कोशिका काय से धागेनुमा संरचना निकलती है जिसे डेंड्राइट कहा जाता है। तो जो आप ये ऊपर नुकीली संरचनाएं देख रहे हैं इसे डेंड्राइट कहा जाता है। उसके बाद जो ये न्यूरॉन है, न्यूरॉन की जो ये पूंछ है ना, इसे एक्सोन कहा जाता है। तो ये सब याद रखिएगा, क्योंकि आजकल जो एग्जामिनर है वो डायग्राम दे देता है और पूछ लेता है कि बताइए इस हिस्से को क्या कहेंगे। तो जो ये न्यूरॉन की संरचना है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछी भी गई है। तो जो ये न्यूरॉन की पूंछ है इसे एक्सोन कहा जाता है, और एक्सोन के ऊपर जो आप ये पीले कलर का आवरण देख रहे हैं इसे क्या कहा जाता है, इसे माइलिन शीट कहा जाता है। और जो माइलिन शीट है ये श्वान कोशिकाओं की, श्वान सेल की बनी हुई है। तो जो पूंछ है इसे एक्सोन कहते हैं। एक्सोन के ऊपर माइलिन शीट का आवरण पाया जाता है और जो माइलिन शीट है ये श्वान कोशिकाओं से, इसके बीच में आप देख रहे हैं ना, ये श्वान कोशिकाओं से बनी हुई है। और जो ये माइलिन शीट है ना, तो जैसे ये माइलिन शीट है, उसके बाद ये माइलिन शीट है, तो इनके बीच में थोड़ा गैप है, इसे नोड ऑफ रेनवियर कहा जाता है। तो आप देख रहे हैं ना, जो ये माइलिन शीट है, तो जहाँ पर ये माइलिन शीट जुड़ रही हैं इनके बीच में एक गैप पाया जाता है। उसके बाद जो ये एक्सोन है, तो एक्सोन के आगे जो ये संरचना आपको देखने को मिल रही है इसे एक्सोन टर्मिनल कहा जाता है। तो आशा करता हूँ आपको डायग्राम क्लियर हो गया होगा कि ये जो न्यूरॉन है, न्यूरॉन की ऊपर की बॉडी को सेल बॉडी यानी कि कोशिका काय कहा जाता है। कोशिका काय के बीच में न्यूक्लियस केंद्रक पाया जाता है और कोशिका काय के ऊपर से जो ये धागेनुमा संरचना निकलती है इसे डेंड्राइट कहा जाता है। तो जो मैसेज है ना, संदेश है ना, ये डेंड्राइट के द्वारा ही कैच किया जाता है। हमने पढ़ा ना कि जो न्यूरॉन है ये सूचना को प्रसारित करता है, तो सूचना को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता है। तो जो सूचना होती है ना, इन्फॉर्मेशन होती है, वो डेंड्राइट के द्वारा ही आगे जाती है, यानी कि डेंड्राइट ही पहले उसे कैच करता है, उसके बाद वो सूचना एक्सोन से होते हुए एक्सोन टर्मिनल तक पहुंचती है और उसके बाद इसके आगे दूसरा न्यूरॉन होता है। क्योंकि हमारे शरीर में लाखों न्यूरॉन पाए जाते हैं, तो दूसरा न्यूरॉन क्या करता है, इसे मैसेज कैच करता है और आगे पहुंचा देता है। तो इस प्रकार ये लड़ी बनी होती है। तो जो न्यूरॉन है, मैसेज कौन कैच करेगा, डेंड्राइट, और एक्सोन से होते हुए जो मैसेज है आगे पहुंचेगा। तो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के बीच में थोड़ा गैप होता है, यानी कि ये दोनों आपस में जुड़े नहीं होते। तो याद रखिएगा, तो जो मैसेज है ये पहले न्यूरॉन के एक्सोन टर्मिनल से जो दूसरा न्यूरॉन है इसके डेंड्राइट तक पहुंचेगा और इन दोनों न्यूरॉन के बीच में एक गैप होता है जिसे सिनेप्स कहा जाता है। तो ये पूछा भी गया है एग्जाम में कि दो न्यूरॉन के बीच में पाए जाने वाले अंतराल को क्या कहा जाता है, तो सिनेप्स कहा जाता है। और ये भी पूछा गया है कि दो न्यूरॉन के बीच में सूचना आदान प्रदान करने की क्रिया को क्या कहा जाता है, तो इसे भी सिनेप्स कहा जाता है। तो हम देख रहे हैं ना कि यहाँ पर इसके एक्सोन टर्मिनल से दूसरा जो न्यूरॉन है इसके डेंड्राइट तक जो इन्फॉर्मेशन पहुँचेगी इसके बीच में गैप है जिसे सिनेप्स कहा जाता है। तो मैंने जो आपको डायग्राम में बताया उसको पढ़ लेते हैं। तो पहले है कोशिका काय यानी कि सेल बॉडी।
तो यह न्यूरॉन का मुख्य भाग होता है। इसमें एक केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस होता है तथा कोशिका द्रव्य भी इसमें उपस्थित होता है। उसके बाद है डेंड्राइट। तो कोशिका काय से निकलने वाली पहले धागे नुमा संरचना को डेंड्राइट कहा जाता है और इसी को द्रुमिका भी कहा जाता है। तो यह विभिन्न अंगों से सूचनाओं को प्राप्त करने का कार्य करती है। मैंने आपको बताया ना कि जो न्यूरॉन है, इसका जो डेंड्राइट वाला हिस्सा है, यही सूचनाओं को प्राप्त करता है। उसके बाद है एक्सोन। तो यह डेंड्राइट के द्वारा प्राप्त की गई सूचनाओं को एक्सोन टर्मिनल तक पहुंचाने का कार्य करता है। उसके बाद है कि एक्सोन टर्मिनल पर स्थित सिनेप्टिक नॉब्स अन्य तंत्रिका कोशिका के डेंड्राइट्स के साथ संबंध स्थापित करके संदेशवाहक का कार्य करता है, यानी कि सूचना एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक जाती है और संदेशों के इस आदान प्रदान की क्रिया को सिनेप्सिस कहा जाता है। और तंत्रिका कोशिका आपस में संदेशों का आदान प्रदान केमिको मैग्नेटिक वेव के माध्यम से करती हैं। कौन सी वेव के माध्यम से? केमिको मैग्नेटिक वेव की सहायता से जो तंत्रिका कोशिकाएं हैं, ये संदेशों का आदान प्रदान करती हैं। तो आगे अब हम न्यूरॉन के प्रकार देख लेते हैं, यानी कि न्यूरॉन के टाइप्स देख लेते हैं। तो न्यूरॉन के तीन प्रकार हैं। पहला है संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं, Sensory neuron. दूसरा है चालक तंत्रिका कोशिकाएं, Motor neuron. और तीसरा है मध्यस्थ तंत्रिका कोशिकाएं, जिसे इंटरन्यूरॉन कहते हैं या कनेक्टर न्यूरॉन्स भी कह देते हैं। तो न्यूरॉन के कितने प्रकार हैं? तीन प्रकार, संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं, चालक तंत्रिका कोशिकाएं और तीसरा है मध्यस्थ तंत्रिका कोशिकाएं। तो पहले पढ़ते हैं संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं के बारे में। तो संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं के बारे में पढ़ने से पहले हम जो हमारे संवेदी अंग हैं पहले उनके बारे में पढ़ लेते हैं, क्योंकि संवेदी अंगों के माध्यम से ही जो हमारा दिमाग है उसे इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो पांच संवेदी अंग हैं जिनसे हमें सूचनाएं यानी कि इन्फॉर्मेशन मिलती है। पहला है आँख। तो आँख के द्वारा हम देखते हैं, देखकर हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। कान के द्वारा सुनते हैं, सुनकर हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। नाक के द्वारा सूंघते हैं तो सूंघने से भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। जीभ के द्वारा हम स्वाद लेते हैं तो स्वाद लेने से भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। और पांचवा है त्वचा यानी कि स्किन। स्किन से हम महसूस करते हैं तो महसूस करने से भी हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो ये पांच संवेदी अंग हैं जिनसे हमें इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो पहले हम पढ़ रहे हैं संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं यानी कि Sensory neuron.
तो सेंसरी न्यूरॉन क्या होता है? तो ऐसी तंत्रिका कोशिकाएं जो संवेदी अंगों से मस्तिष्क तक सूचनाओं को लेकर आती हैं उन्हें संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं कहा जाता है। तो आसान है ना, जो हमारे संवेदी अंग हैं जो अभी हमने पांचों पढ़े, वहाँ से जो सूचनाएं हैं वो हमारे मस्तिष्क तक जब पहुँचती हैं तो उन्हें संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं कहा जाता है। तो जैसे हमारे पैर में किसी ने सुई चुभा दी तो उसके बाद जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारे स्किन से यानी कि हमारी पैर की त्वचा से हमारे दिमाग तक जाएगी। तो ये किसका उदाहरण है? तो संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है ये संवेदी अंगों से मस्तिष्क तक पहुँच रही है, तो इसे संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं कहते हैं। उसके बाद है चालक तंत्रिका कोशिकाएं यानी कि मोटर न्यूरॉन। तो ये संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं से उल्टा है। यहाँ पर क्या होगा कि जो तंत्रिका कोशिकाएं हैं वो मस्तिष्क से अंगों तक सूचनाओं को लेकर आती हैं। तो वहाँ पर हमने पढ़ा था, तो वहाँ पर हमने पढ़ा था संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं में कि जो सूचना है वो संवेदी अंगों से हमारे मस्तिष्क तक पहुँचती है, परंतु जो मोटर न्यूरॉन है यहाँ पर क्या होता है कि जो सूचनाएं हैं ये हमारे मस्तिष्क से हमारे अंगों तक पहुँचती है। तो यही दोनों इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। उसके बाद न्यूरॉन का तीसरा प्रकार है मध्यस्थ तंत्रिका कोशिकाएं यानी कि कनेक्टर न्यूरॉन। तो इसमें क्या होता है? तो ऐसी तंत्रिका कोशिकाएं जो चालक तथा संवेदी तंत्रिका कोशिकाओं के मध्य संकेतों का आदान प्रदान करती है उसे मध्यस्थ तंत्रिका कोशिकाएं कहते हैं। तो इन्हें मिश्रित कोशिका भी कहा जाता है, क्योंकि ये संवेदी तथा चालक दोनों प्रकार की तंत्रिकाओं का कार्य करती हैं। तो इन दोनों तंत्रिकाओं को हम उदाहरण से समझ लेते हैं, यही दोनों इम्पोर्टेंट हैं, पहली सेंसरी न्यूरॉन और दूसरी मोटर न्यूरॉन। तो आपने ये फिल्म देखी होगी, लगे रहो मुन्ना भाई, तो इसमें आपने ये सीन भी देखा होगा। पहले देखते हैं सेंसरी न्यूरॉन। तो इस सीन में क्या होता है कि जो संजय दत्त हैं ये प्यार से इस सिक्योरिटी गार्ड को समझा रहे होते हैं, लेकिन जो ये गार्ड है ना ये संजय दत्त को थप्पड़ मार देता है। तो जैसे ही गाल पर थप्पड़ पड़ा तो ये किसका उदाहरण है? तो ये संवेदी तंत्रिका कोशिका का उदाहरण है। तो जैसे गाल पर थप्पड़ पड़ने पर जो स्किन है उस पर थप्पड़ पड़ा ना, तो ये जो मैसेज है ये संवेदी अंग से कहाँ पर जाएगा? तो न्यूरॉन के द्वारा ब्रेन तक जाएगा। तो ब्रेन तक जब ये मैसेज जाएगा तो दर्द का एहसास होगा। तो ये संवेदी तंत्रिका कोशिका का उदाहरण है। तो अब अगले सीन में क्या होता है कि संजय दत्त फिर से अपना दूसरा गाल आगे कर देते हैं और कहते हैं कि बापू ने कहा है कि कोई एक गाल पर मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। लेकिन जैसे ही उनके दूसरे गाल पर थप्पड़ पड़ता है तो तुरंत उनका ब्रेन कहता है कि बापू ने दूसरे गाल पर थप्पड़ खाने के बाद क्या करना है ये नहीं बताया। तो उनका जो माइंड है वो इंस्ट्रक्शन देता है कि अब इस गार्ड को भी एक थप्पड़ जड़ दो, तो ये मैसेज ब्रेन से हाथों तक पहुंचा, यानी मस्तिष्क से अंगों तक पहुंचा। तो ये किसका उदाहरण होगा? तो ये मोटर न्यूरॉन का उदाहरण होगा, क्योंकि यहाँ पर ब्रेन ने हाथों को इंस्ट्रक्शन दी कि थप्पड़ जड़ दो, तो यहाँ पर मस्तिष्क से जो इन्फॉर्मेशन है वो अंगों तक पहुंची। तो ये किसका उदाहरण है? तो ये चालक तंत्रिका कोशिका का उदाहरण है। तो आशा करता हूँ आपको न्यूरॉन के बारे में समझ आया होगा। तो आज का हमारा थियरी सेक्शन यहीं पर कंप्लीट होता है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन तंत्रिका तंत्र की बुनियादी, संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है? तो तंत्रिका तंत्र की बुनियादी, संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई कौन सी है? तो न्यूरॉन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि माइलिन आवरण किससे प्राप्त होता है? तो माइलिन आवरण एक्सोन से, डेंड्राइट से, श्वान कोशिकाओं से या तंत्रिका कोशिकाओं से। माइलिन आवरण किससे प्राप्त होता है? तो माइलिन आवरण श्वान कोशिकाओं का बना होता है। तो माइलिन आवरण श्वान कोशिकाओं का बना होता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि नोड्स ऑफ रेनवियर्स पाए जाते हैं। तो नोड्स ऑफ रेनवियर्स कहाँ पाए जाते हैं? दिमाग में, दिल में, एक्सोन में या आँखों में? तो नोड्स ऑफ रेनवियर एक्सोन में पाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी संरचना न्यूरॉन का हिस्सा नहीं है? तो आपको बताना है कि न्यूरॉन का कौन सा हिस्सा नहीं है। सेल बॉडी, ये तो न्यूरॉन का हिस्सा है। एक्सोन, ये भी न्यूरॉन का हिस्सा है। डेंड्राइट, ये भी न्यूरॉन का हिस्सा है। ग्लोमेरुलस, ये न्यूरॉन का हिस्सा नहीं है, ये नेफ्रॉन का हिस्सा है, यानी कि किडनी का पार्ट है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option D. अगला प्रश्न है कि न्यूरॉन मानव शरीर की किस प्रणाली का हिस्सा है? संचार प्रणाली, उत्सर्जन प्रणाली, प्रजनन प्रणाली या तंत्रिका तंत्र? तो जो न्यूरॉन है आपको पता ही है कि ये तंत्रिका तंत्र प्रणाली का हिस्सा है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option D. अगला प्रश्न है कि दो न्यूरॉन्स के बीच में जो अंतराल होता है उसको क्या कहते हैं? तो दो न्यूरॉन्स के बीच के अंतराल को सिनेप्स कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या है? Option A. अगला प्रश्न है कि ऐसी तंत्रिका कोशिकाएं जो संवेदी अंगों से मस्तिष्क तक सूचनाएं लेकर जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो जब सूचनाएं संवेदी अंगों से मस्तिष्क तक जाती है तो उसे कहते हैं संवेदी तंत्रिका कोशिकाएं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है कि ऐसी तंत्रिका कोशिकाएं जो सूचनाएं मस्तिष्क से अंगों तक लेकर जाती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें चालक तंत्रिका कोशिकाएं कहा जाता है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि तंत्रिका तंत्र में निम्न शामिल नहीं है। तो तंत्रिका तंत्र में क्या क्या शामिल है? तो मस्तिष्क, तो मस्तिष्क तो शामिल है, मेरुरज्जु भी शामिल है, तंत्रिका यानी कि नब्ज ये भी शामिल है, परंतु प्लीहा यानी कि स्प्लीन तंत्रिका तंत्र में शामिल नहीं है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option D. तो आज का आखिरी प्रश्न है कि मानव की सबसे लंबी कोशिका का नाम बताइए। तो मानव की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? न्यूरॉन, जिसे तंत्रिका कोशिका कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option A. तो आज के video यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये video कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।